आज से हम लोग का first class शुरू हो रहा है जिस class में हम लोग basic से सुरुआत करेंगे यानि वो भी बच्चे इसमें पढ़ सकते हैं जो 11 बिल्कुल एकतम खराब करके हैं या 11 उनको समझ में नहीं आया या पढ़े ही नहीं है तो उनको भी यहां से 12 समझ में आने वाला है बस हमार किमिश्ट्री के facebook page पे अगर एक वीडियो देख रहे हैं तो आप उसके बगल में एक थम का like का symbol दीख रहा होगा उस page को like कर लें ताकि उस page में जो भी वीडियो डला है आपके तक पहुँच जाए तो चलो जल्दी से आज से हम लोग सुरुआत करते हैं सुरुआत करने के बहुत ही complex माना है इसको आज के बाद हम आपको easy दिखाएंगे कि आपके लिए easy है हम का सकते हैं कि यदि अगर आपको किमिश्टी भारी लगता है अगर complex लगता है जटी लगता है तो सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ जुड़े किमिश्टी आपको बिलकुल असान लगने बिज्ञान का definition नहीं आता है रसायन सहस्तर का definition नहीं मालुम है तो वह भी विद्यार्थी आज से जुड़ेंगे तो उनको सायथ समझ में आने लगेगा तो चलो सबसे पहले हम लोग आज से सुरुआत करते हैं definition of chemistry उसके अंतरगत जो भी हमें part मिलने वाले उसके definition देखें हैं तो बाबू आज से हम लोग chemistry का सुरुआत कर रहे हैं तो सबसे पहले यहां पर देख लेते हैं chemistry को हिंदी में कहते हैं हम लोग रसायन सास्त्र रसायन सास्त्र या रसायन बिग्यान रसायन बिग्यान इसे हम लोग कहते हैं chemistry तो आज से chemistry आपको समझ में आएगा वसरते आपको हमारे सथ regular रहना होगा तो chemistry का सुरुवात chemistry का definition इसके पहले हमने विज्ञान के बारे बता है कि विज्ञान अकिर है क्या कहां से आया है उसके बारे में detail हमने पिछले class के वीडियो में बताया है अगर आप नहीं देखे हैं तो उसे जरूर देखने का कोसिस किजेगा और अगर वो देख लिए हैं या वो देखना नहीं चाहते हैं तो आज से हम लोग का सुरुआत हो रहा है रसायन सास्त्र तो रसायन सास्त्र का मतलब क्या है तो रसायन का मतलब ही है chemical यानि chemical क्या है तो एक पदार्थ होगा यानि simple सी भाहसा में हम कर सकते है कि रसायन सास्त्र का मतलब होता है विसेस ज्यान यानि जिसके पास विसेस ज्यान आ गया समझी को वो वेक्ती सास्त्री हो गया तो उसी तरह से हमको इसके बारे में बिसेस जानकारी लेना है बिसेस ग्यान प्राप्त करना है तो इस रसायन के बारे में जो भी हम अध्यन करेंगे उसी को हम लोग कहेंगे रसायन सास्त्र तेहां पर रसायन सास्त्र रसायन क्या है तो एक केमिकल है तो केमिकल क्या है एक प दार्थ के बारे में अध्यन करना होगा तो अगर हम इसका definition देखना चाहें तो सबसे पहले आज का हमारा रहेगा definition तो definition के लिए आप लोग तयार रहें हम जो भी बताएंगे आप उसे लिखेंगे तो definition आज से हम लोग शुरू करेंगे तो सबसे पहले रसायन सास्त्र का definition अगर आप से पुछेगा कि रसायन सास्त्र किसे कहते है रसायन सास्त्र क्या है रसायन सास्त्र का अर्थ क्या है रसायन सास्त्र कहां से आया है यह भी हमने पिछले क्लास में किया था कि किस तरह से हम लोग रसायन का सरुवात किये थे लेकिन आज हम लोग देखते हैं इसका definition तो सबसे पहले आप लोग अपने कॉपि में topic बनाएे रसायन सास्त्र का परिभासा जो भी रहे और आप अपने कॉपि में इसका definition लिखेंगे अगर नहीं जानते हैं तो लिखेंगे वाबू, रसायन सास्त्र हम बोलेंगे क्योंकि आप लोग सुनकर लिख सकते हैं रसायन सास्त्र विज्ञान की वह साखा है जिसके अंतरगत पदार्थों के गुन धर्म, संरचना, सिधांत, आदी के बारे में अध्यन करते हैं क्या कहलाता है रसायन सास्त्र कहलाता है अगर आप नहीं सुने हैं तो एक बार फिर से रिफिले करके सुननें अब बाबू, हम यहाँ पर देखेंगे क्या कि इसके अंतरगत हम लोग पदार्थों के बारे में पढ़ना है वो किसके अंतरगत आएगा तो रसायन सास्तर का अंतरगत आएगा अब देखे हम लोग थोड़े से आईए सी लेवल के हैं तो बिहार वोट के बच्चे है तो हिंदी के साथ साथ आपको थोड़े से इसके डिफिनेशन इंगलिस में भी देख लेने होंगे तो बाबू इसका सिंपल सा डिफिनेशन लिकलो Chemistry चाहिख सच व्रांच ऑफ साइंस भी लिक सकते हैं या थोड़ा सी आप लोग एकदम लोग किसम के हैं तो आप लोग इस डिफिनेसन को भी लिक सकते हैं केमेश्ट्री इस दा व्रांच आफ व्रांच आफ साइंस साइंस इन वीच इन वीच अश्टाडी इस अश्टाडी के अस्थान पर हम लोग डिल्स भी यूज कर सकते हैं अश्टाडी और डिल्स एवाउट प्रोपटीज अस्ट्रक्चर अस्ट्रक्चर फ्रिंसिपल्स फ्रिंसिपल्स इटी सी आफ मेटर इज कॉल्ड केमेश्ट्री तो अगर आप डिफिनेशन भी नहीं जानते हैं तो कम से कम आप छोटा सा ये डिफिनेशन हिंदी और इंग्लिस में जरूर याद रखें तो ये डिफिनेशन है वाबू केमेश्ट्री इज दा व्रांच आफ साइंस इन वीच अश्टडी और डिल्स यानि अश्टडी के स्थान पर आप लोग डिल्स भी लिख सकते हैं डिल्स इबाउट प्रोपटीज अस्ट्रक्चर प्रिंसिपल्स इटी सी आफ मैटर इज हम स्वाट में इससे भी डिनोट कर सकते हैं और सच व्रांच आफ सच व्रांच आफ साइंस साइंस इन वीच इन वीच इन वीच डिल्स इवाउट क्या है बाबू तो प्रोपटीज अस्ट्रक्चर प्रिंसिपल्स इटी सी आफ मैटर is called chemistry तो इसके अंतरियत हम स्वाट में देख सकते हैं कि यह प्रोपटीज अस्ट्रक्चर प्रिंसिपल्स इटी सी सब किसका देख रहा हैं मैटर का तो हम कह सकते हैं डारेक्ट कि हम इसमें किसके बारे मध्धन करते हैं तो पदार्थ के बारे मध्यन करते हैं, तो डिल्स एवाउट मैटर इज कॉल्ट इज कॉल्ट के मिश्ची, तो हम इसका सौड सा डिफिनेशन ये भी बना सकते हैं कि जो रसायन सास्त्र हैं, वो भी ज्यान की वह साखा है, जिसके अंतरगत हम लोग पदार्थों के बारे में अध्यन करते हैं, तो हमारा जो पहला डिफिनेशन था ये है, और दूसरा डिफिनेशन ये है, आप दोनों को इसे इंगलिस में जरूर लिखने, ताकि आपको बाद में काम दे, समझ में आये, काकिर हम डिफिनेशन याद की हैं, तो किसका मतलब क्या होता है, तो यह सभी चोटे चोटे बात है जो अगर आपको कोई भी पूछ दे तो उनको बताना जरूरी होता है अगर नहीं बताएंगे तो आपको वो इंसल्ट करेंगे या आप उनके सामने थोड़ा इंसल्ट फिल किजिएगा तो चले जल्दी से आप इसे अगर नोट करना चाहे तो नोट कर होते हैं जो हमको पढ़ना भी है ऐसे तो बहुत हैं लेकिन हमको पढ़ना कितना है बाबो तो हमको पढ़ना तीन है कॉनको तो नहीं टों को सबसे पहले मालूम हो गया कि कारवानिक रसायन और भौतिक रसायन रसायन सास्त्र के क्या है फाट से रसायन सास्त्र कितने प्रकार के ऐसे बहुत से है इसके प्रकार लेकिन हमको पढ़ना है कितने तीन कौन-कौन वाबू तो पहला भौतिक रसायन जिन्हें भी दिकत होगा कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा अकारवनिक रसायन और लाश्ट है वाबू लाश्ट नहीं है लेकिन हमारे लिए लाश्ट है क्योंकि हमें जिसका जरूरत नहीं है उसे अभी देखने की कोई जरूरत भी नहीं है अकारवनिक रसायन अगर हम सब को इंगलिस में देखें वाबू तो इसे हम लोग कहते है फिजिकल केमिश्ट्री अगर हम इसे देखे तो इसे हम लोग कहते है इन औरगेनिक केमिश्ट्री ये छोटे छोटे बात आप ध्यान में रखें बिल्कुल ध्यान में रखें क्योंकि आज से हम लोग का केमिश्ट्री का कलास सुरू हो चुका है और है बाबु हमारा और गेनी केमिस्ट्री क्योंकि हम हर एक छोटी बात आपको बताते चलेंगे तो आप उसको ख्याल में जरूर रखिएगा ध्यान में जरूर रखिएगा क्या खिर हमको पढ़ना क्या क्या है उसके अंतरगत क्या क्या आने वाले हैं अब चलो सबसे पहले हम लोग देख लेतें कि भौतिक रसायन क्या है भौतिक रसायन क्या कहते हैं किसे कहते हैं तो हम थोड़ा स्वाट में बोलेंगे आप समझने का कोशिस कीजिएगा सुनने का कोशिस कीजिएगा और अगर हमारे साथ बैठे हुए हैं तो आप अपने पास समझें कि आप क्लास में पढ़ रहे आप अपने साथ ये कॉपी कलम जरूर लेlled क्यूकि हम जो भी बात बोलेंगे अगर आप नोट करना strategman करना चाहेन नहीं करना ही है अगर आप पढ़ना चाहते हम से तो आपको भी बोले उसको नोट करना है तो बाबु सबसे पहले यहां पर हमारे पास है भहातिक रसायन अगर आप भेहातिक रसायन का definition जानते हैं परिभासा जानते हैं तब तो ठीक है नहीं तो इसका एक सौट सा definition अब दीखे बात वैसा याद रखना है जो जल्दी याद हो जाए आसा नहीं है कि दिन राथ उसको रटीत रहें फिर जब सुनाना रहें भूल जाए वैसा बात पर हमको फोकस नहीं करना सौट सहीं देखना है लेकिन उसका अर्थ सहीं निकलना चाहिए तो यहां पर हम कह सकते हैं भौतिक रसायन भौतिक घटनाओं के बारे में आप प्रैक्रितिक घटना घटेगा तो उसका कही ने कोई थियोरी होगा कोई ने कोई प्रिंसिपल होगा तो हम कह सकते हैं कि भौतिक रसायन रसायन सास्त्री की वह साखा है जिसके अंतरगत हम पदार्थों में हुए घटनाओं के सिधान्तों के ब मारे में अध्यान करते हैं उससे हम लोग फिज कल कमेश्टी या भौतिक रसायन करते हैं तो बाबू इसका डिफिनेसन अगर आप लिखना चाहें तो लिखिए गा भौतिक रसायन का डिफिनेशन लिखेगा भौतिक रसायन रसायन विज्ञान की वह साखा है जिसके अंतरगत पदार्थों के सिधानतों के बारे में अध्यन करते है भौतिक रसायन काहलाते है अगर आप इंगलिस में नोट करना चाहें तो लिख लीजिएगा फिजिकल क्विश्टी इजदा व्रांच अफ क्विश्टी इंछ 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 प्रांच और अध्यू पिजिएगर ultimately विख principles principles of matter matters is called physical chemistry तो जो भी नहीं जानते हैं इस definition को जरूर नोट कर ले इस के स्थान पे हम लोग डिल से भी यूज कर सकते हैं और डिल से वाउट principles of matter यानि पदार्थों के सिधानतों के बारे मध्यन करते हैं उसे हम लोग कहते हैं फिजकल के मिश्ट्री तो बाबू एडिफिनेशन आपको जरूर याद हो जाने चाहिए क्योंकि इस डिफिनेशन को अगर हम याद कर लेते हैं तभी जाकर हम आगे के लेवल पार करेंगे क्योंकि आपको बता है कि हमको step वाई step पढ़ना है क्योंकि जब तक हमारे पास step नहीं आएंगे हम किसी काम को नहीं कर पाएंगे जल्दी से आप इसे note कर लें जो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं या जुड़ना चाहते हैं क्या करें इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें फेस्बूक पेज को लाइक कर लें और आप मेरे साथ डेली बैठें डेली लेकर वैठे, कॉपी कलम लेने से क्या होगा? हमारे पस जो भी बाद रहेंगे वह आप कॉपी में नोट असानी से कर सकते हैं, यह नोट असानी से क्या होगा? कि आपको जो भी जरूरत वाले चीज रहें या जो आप नहीं जानते हैं उसको आप जल्दी से copy में note कर सके तो चलो अब वो इस तरह से हम लोग physical chemistry का definition देख लिए अब हमारे पास आता है in organic chemistry जिसे हम लोग कहते है अकारवनिक रसायन तो अकारवनिक रसायन किसे कहते हैं तो इसके पुराने जमाने में बहुत तरह के definition थे बहुत तरह के definition को हमको नहीं देखना है हमको simple and short सा definition देखना है जिसका कोई और्थ हो और हमें बोलने में असान लगे हम जल्दी से इसको याद कर पाएं तो अकारवनिक का मतलब ही है बावू के कारवनिक का उल्टा यानि इसमें का कारवनिक का कोई भी properties होना नहीं चाहिए जब कैसा नहीं है इसमें भी इसका propget मिलता है तो अभी हमको देखना है आकारवनिक रसायन तो अकारवनिक रसायन सभावित रुप से वही है जिसके अंतरगद हम लोग elements यानि तत्वो के वारे में अध्यन करते है जिस topic में करते हैं, जिस chapter में करते हैं, जिस part के अंतरगत करते हैं, वही हमारा कहलाता है आकारवनिक रसायन, यानि जिसके अंतरगत हम लोग तत्वों के बारे मद्धन करते हैं, वो क्या कहलाता है आकारवनिक रसायन, अब एक बात हमको यहाँ पर देखना है, जो हमें पास मिलते हैं तथ के छोड़ सकते हैं कि जसके अंतरकात हम लोग तत्बो यहुंद्य applied general करते हैं उससे हम लोग कया काते हैं और आप लोग और ống अकर्वनिक रसायन रसायन विज्ञान की वह साखा है जिसके अंतरगत तत्बो या खनीजों के वारे में अकर्वनिक रसायन कहलाते हैं जल्दी से डिफिनेशन हम लोग देख लेंगे इन ओर्गेनिक केमिस्ट्री इच दा ब्रांच आफ केमिस्ट्री आफ केमिस्ट्री इन वीच इन वीच अश्टडी और डिल्स एवावट किसके बारे में हम लोग अध्यन करते हैं इलिमेंट्स और मिनिरल्स इज काल्ड इन ओर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ही सिंपल सा डिफिनेशन हम लें लिकवा रहे हैं इसे आप जरूर ध्यान से रखें याद करके रखें समझ कर रखें आपको याद हो जाएगा तो बाबू हमारा इन ओर्गेनिक केमिस्ट्री व्यादी सिंपल है जिसके अंतरगत हम लोग इलिमेंट्स यानि तत्वों के और मिनिरल्स यानि खनीजों के बारे में अध्यन करते हैं उसे हम लोग कहते हैं इन ओर्गेनिक केमिस्ट्री तो जलो जल्दी से फर्ष्ट आप लोग अकारवनिक रसायन का डिफिनेशन हिंदी में नोट कर लिया होगा इंग्लिस में भी note कर लिए तो यह है बाबू हमारा इन ओरगेनिक chemistry जल्दी से आपने लोग note कर लिए अब देखे हमारे पास आता है आकारवानिक रसायन आकारवानिक रसायन को हम लोग कहते हैं organic chemistry और ओरगेनिक का मतलब ही होता है यानि जिसको हम लोग कह सकते हैं अंग हमारे अर्गन से अंग से यानि सुरुवाती दौर में सबसे पहले इसके बारे में बहुत सारे बैग्यानिकों ने बहुत तरह के बात बताया है आलग अलग तरह के अपने अपने भासों में कुछ-कुछ बात बताया है बरजिलियस थे वोलर थे उसके बहुत सारे ऐसे ऐसे बैग्यानिक आते गए जिसके बारे में इसके बहुत तरह का खोज होते रहा तो सुरुवाती दौर में इसका बात बताया गया सन 1815 इसमी में उस समय में इसके एक बीटल फोर्स थियोरी विया थे और गेनिक मिश्टिंग अतरगा तो उ इसके बारे में हम लोग देखेंगे बात में जब हम लोग जब हम इस टोपिक को पड़ेंगे इस पार्ट को पढ़ेंगे तब देखें account करना है तो पे यहाँ पर कारवनिक हो देखेंगे जो कारवनिक योगिक होते हैं वही कारवनिक योगिक सिर्फ और सिर्फ सजिब पूलायों से ही प्रानियुं किया सकता है इसे हम किसी भी लिविरेट्रि में यहाँ परियुक साला में नहीं बना सकते हैं लेकिन कुछ समय बाद ऐसे बैग्यानिक फेक्रेट्रिक बोलर नामे के बैग्यानिक आया जो सबसे पहले परियोग इनका जो थियोरी था वो गलत सावित हो गया नय नय थियोरी आते गए इसके बाद लाखो दो लाखाज हमारे पस करूड़ो ऐसे कमपॉंड मिल चुके है जो और गेनिक कमिस्ट्री के अंतरगत आते हैं तो हमको उसको नहीं देखना है हमों डिफिनेशन देखना है तो कारव कारवनिक रसायन रसायन विज्ञान के वसाखा है सुनेगा ध्यान से कारवनिक रसायन रसायन विज्ञान के वसाखा है जिसके अंतरगत कारवन या उससे बने योगिकों के बारे में अध्यन करते हैं उसे हम लोग कहते हैं कारवनिक रसायन लेकिन इसको थोड़ा सा मोडि फाई हम लोग करते हैं क्योंकि अब ऐसा हो गया है कि कार्वनिक योगिक तभी बनेंगे जब उसके पास हाइड्रो कार्वन का प्रोपर्टीज हाइड्रो कार्वन का गुन प्रेजिंट होगा उपस्तित होगा तो अब हम इसका नए अवले डिफिनेशन जो साफ तोर से हमको सांति से याद करवाएगा उसको हम लोग लिखेंगे तो चलो कार्वनिक रसायन लिखकर आप लोग डैस दीजिए कार्वनिक रसायन लिखकर डैस देंगे लिखेंगे कार्वनिक रसायन कार्वनिक रसायन रसायन विज्ञान की वह साखा है कार्वनिक रसायन रसायन विज ज्यान की वह साखा है जिसके अंतरगत हाइड्रोकारवन एवं उसके ब्यूत्पनों के बारे में अध्यन करते हैं कि इवं उसके ब्यूत्पनों के बारे में अध्यन करते हैं कारवनिक रसायन कहलाते हैं यानि सिंपल सी भासा में हम कर सकते हैं वावों की और गेनिक में वह होंगे जिसके अंतरगत हम लोग हाइड्रोकारवन कंपांड और उसके डेरिवेटिव के बारे में हम लोग अध्यन करेंगे तो इसे को हम लोग derivative यह हैं इसी को हम लोग definition के रूप में लिख देंगे तो चलो यहां पर लिख देंगे चल्दी से English में organic chemistry organic chemistry is the branch of chemistry branch of chemistry in which in which a study or deals about a study or deals about hydrocarbon hydrocarbon and his derivatives and his derivatives is called organic chemistry is called organic chemistry तो चलो बाबू सबसे पहले हम लोग तीनों का डिफिनेशन देख लिए भौतिक रसायन और कार्वनिक रसायन तो आप लोग आज इससे जरूर कंप्लीट कर ले आपको डिफिनेशन कभी भी दिक्कत में नहीं आना चाहिए डिफिनेशन कोई भी पूछे आप फटक से उसका ब्यूतपनों के बारे मध्यन करते हैं डिफिनेशन काफी सिंपल तरीके से हमने लिखवाया है आप इससे सौट में और बोल सकते हैं कि सच ब्रांच ओफ यहां से डाइरेक्टा बोल सकते हैं कि सच ब्रांच ओफ किमिश्ट्री इन वीच श्टाडी और डिल से वाउट और यहांनिक के मिश्ट्री तो आप इसे असान से वहासु में बोल सकते हैं आप यह भी बोल सकते हैं कि हम लोग इसके वारे में दिन करते हैं तो आप एकदम से डिफिनेशन याद करके आपने एकदम हिरदय में भर लिजे कि कोई भी हम को चलते फिरते रोड पर भी अगर कोई पूछ दे तो हम फटाक्स उसको अंसर दे दे तो चलो आज है हमारे डिफिनेशन अब डिफिनेशन के आगे कुछ हमारे बेसिक वात है